नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजों की ओर बढ़ रहा फिलहाल फिलहाल का जो आंकड़ा है वो हम आपको लगातार बता रहे हैं और यह भी बता रहे हैं कि किस सीट पर कौन सा प्रत्याशी बाजी मारता दिखाई दे रहा है। इससे पहले हमने आपको कई वीडियोज में हर जिले से, हर विधानसभा सीट से कुछ अपडेट्स बताए हैं और फिलहाल के जो आंकड़े हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं, लेकिन अगर ये आंकड़े बदलते हैं तो भी हम आपको जानकारी जरूर देंगे। अब बात करेंगे Purnia की, तो Purnia सदर से जो आंकड़ा हमारे पास मौजूद है, आप समझ सकते हैं कि विजय खेमका जो कि भाजपा के उम्मीदवार हैं वो अब तक पच्चीस हजार छह सौ अठहत्तर वोट पा चुके हैं। वहीं इंदु सिन्हा जो कांग्रेस से हैं ग्यारह हजार तीन सौ सत्तर वोटों के साथ वहीं पर रुकी हुई हैं। अब बात करेंगे अगले विधानसभा सीट की जो कि कस्बा आता है और कस्बा विधानसभा सीट पर अफाक आलम कांग्रेस के उम्मीदवार हैं और इनको उनतीस हजार उनहत्तर वोट मिले हैं, जबकि प्रदीप दास जो कि लोजपा के कैंडिडेट हैं इनको बाईस हजार दो सौ अड़तीस मत प्राप्त हुए हैं। ये रुझान एक बजकर पैंतालीस मिनट तक का है। बायसी की बात करें तो विनोद यादव जो कि भाजपा के कैंडिडेट हैं इनको उन्नीस हजार ग्यारह वोट मिले हैं, तो वहीं सैयद रुकनुद्दीन AIMIM के कैंडिडेट हैं जिनको कि सत्रह हजार तीन सौ अट्ठासी मत प्राप्त हुए हैं अब तक। अमौर की बात कर लेते हैं तो अमौर में अख्तरुल इमाम जो कि AIMIM के कैंडिडेट हैं इनको सोलह हजार एक सौ चालीस मत मिले हैं, तो वहीं सबा जफर जदयू के कैंडिडेट हैं इनको नौ हजार नौ सौ नवासी वोट अब तक प्राप्त हुए हैं। ये एक बजकर पैंतालीस मिनट तक का आंकड़ा है। बनमनखी की बात करें, Purnia के बनमनखी विधानसभा सीट से कृष्ण कुमार ऋषि बीजेपी के कैंडिडेट हैं और इनको पंद्रह हजार आठ सौ इकतालीस मत अब तक प्राप्त हुए हैं और उपेंद्र शर्मा जो कि राजद के कैंडिडेट हैं चौदह हजार सात सौ अड़तालीस मत इनको प्राप्त हुए हैं। धमदाहा की बात करें तो लेसी सिंह जदयू के कैंडिडेट हैं और यहां से काफी वोट इनको मिले हैं और बीस हजार छह सौ उन्नीस वोट इनको अब तक मिल चुके हैं। एक बजकर पैंतालीस मिनट का जो आंकड़ा लगातार हम आपको बता रहे हैं, हालांकि ये आंकड़े बदल भी सकते हैं आने वाले समय में। तो इनको लेसी सिंह को जदयू की तरफ से जो खड़ी हैं उनको मिल रहे हैं बीस हजार छह सौ उन्नीस वोट, जबकि दिलीप यादव जो कि राजद के कैंडिडेट हैं इनको तेरह हजार सात सौ साठ मत प्राप्त हुए हैं। रुपौली की बात कर लेते हैं, रुपौली से बीमा भारती जदयू के कैंडिडेट हैं और इनको सोलह हजार चार सौ पिचासी मत प्राप्त हुए हैं अब तक। और शंकर सिंह जो कि लोजपा कैंडिडेट हैं पांच हजार पांच सौ तीन मतों पर बने हुए हैं और ये आंकड़े लगातार फेरी वेरी कर रहे हैं, फ्लैक्चुएट कर रहे हैं, बदल रहे हैं और जैसे जैसे आंकड़े बदल रहे हैं वैसे वैसे LiveCities आपको हर जानकारी साझा कर रहा है। फिलहाल ये आंकड़े एक बजकर पैंतालीस मिनट तक के हैं, आंकड़े बदल सकते हैं और आंकड़े जैसे जैसे बदलेंगे हम आपको जानकारी जरूर देंगे। बिहार चुनाव से जुड़ी तमाम रुझान जो भी आ रहे हैं सामने उसको लेकर LiveCities लगातार आपके साथ बैठा हुआ है और बना हुआ है और हर एक जानकारी साझा कर रहा है। जो भी जानकारियां हमारे पास आ रही हैं तत्काल हम अपने व्यूअर्स को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। आप बने रहें LiveCities के साथ। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। इसके अलावा आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।